हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि Implantation यानी आरोपण के समय आपको ऐसे कौन से काम नहीं करने चाहिए जिसकी वजह से कंसीव होने में महिलाओं को दिक्कत होती है। कई बार Implantation आरोपण फेल हो जाता है। आपको गर्भधारण ovulation के समय एक फर्टिलाइज तो हुआ था, लेकिन फिर गर्भधारण की पूरी प्रक्रिया आखिरी में आकर के खत्म हो जाती है, वो भी एक छोटी-छोटी सी मिस्टेक्स की वजह से। तो आज हम वही सारी चीज़ें इस वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो आपके लिए बेहद हेल्पफुल होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ovulation से लेकर के Implantation तक का जो समय होता है वो कैसा होता है। तो मैं आज बात करने वाली हूँ फ्रेंड्स कि आपके जो ovulation का वक्त होता है वो आपके पीरियड्स के मध्य भाग में आ जाता है। हर महिला के शरीर में जब अंडा निकलता है तो वो इतना मैच्योर होता है कि उसमें एक सेल यानी एक स्पर्म एंटर कर सके और उसको फर्टिलाइज्ड कर पाए। अगर आपके स्पर्म्स के क्वालिटी में या फिर एग में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो वो दोनों बहुत ही अच्छे से अपना मिलान करके फर्टिलाइजेशन कर लेते हैं। और ये होता है जनरली आपके पीरियड्स के दसवें दिन से कभी भी हो सकता है, आगे के सात दिनों के अंदर। ये चौदहवें दिन भी हो सकता है, पंद्रहवें दिन भी हो सकता है, सोलहवें दिन भी हो सकता है, क्योंकि महिलाओं की पीरियड साइकिल जो होती है वो कई महिलाओं की अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस इस तरीके से होती है। तो एक दो दिन आगे पीछे इसमें हो जाता है। जब ये फर्टिलाइज्ड एग जो होता है वो आपके एंडोमेट्रियम की लाइनिंग में जाकर के चिपकता है, यानी कि जब जो सेल फर्टिलाइज्ड कर देता है एक एग को, तो फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया में कम से कम थ्री टू फोर डेज लग जाते हैं और then उसके बाद आपके Implantation की प्रक्रिया आपके यूट्रस के अंदर होना चालू हो जाती है और एग और जो आपका सेल होता है वो मीटअप करता है ऑलवेज फिलोपियन ट्यूब के अंदर। तो जो फिलोपियन ट्यूब है वो कनेक्ट होता है ओवरी के माध्यम से और दूसरा छोर होता है यूट्रस की तरफ। तो जब ये फर्टिलाइजेशन हो जाता है then वो दूसरे तरफ ट्रैवल करता है और यूट्रस में जाकर के उसको आरोपण का काम करने में हेल्प करता है। जब ये आपके आरोपण के काम के लिए यूट्रस के अंदर जाता है एंडोमेट्रियम की वॉल में जाकर के और यहाँ पे स्थापित होने की कोशिश करता है, तो उसमें लगभग सात से आठ दिन का समय लगता है। इसीलिए आपको कहा जाता है कि जब आपके पीरियड डेट जो संभावित है वो आने वाली है तो उसके सात आठ दिन पहले से आपको थोड़ी सी अपने लाइफ स्टाइल में बदलाव करनी चाहिए, क्योंकि इस समय आपके आरोपण का काम यानी Implantation का संभवतः होता रहता है। सो, दोस्तों नंबर वन, बहुत सारी महिलाओं के ऐसे कमेंट्स आते हैं कि क्या हमें जब हमारा पीरियड्स का डेट पास है, वन वीक या एट डेज बचे हुए हैं, तो हमें रिलेशनशिप में नहीं रहना चाहिए।
देखिए फ्रेंड्स, अगर आपके शरीर में कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है, प्रीवियस हिस्ट्री आपकी अच्छी रही है, आपके शरीर के किसी भी चीज़ में, हार्मोन में या फिर यूट्रस के अंदर या फिर एक की क्वालिटी में प्रॉब्लम नहीं है, फिजिकल कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तो आप रिलेशनशिप बना सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आपको बार बार मिसकैरेज हो जाते हैं, अगर आपके एग को इंजेक्शन के द्वारा मैच्योर किया गया है, अगर आपकी आईयूआई या आईवीएफ की प्रोसेस चल रही है, ऐसी कंडीशन में कई बार ऐसा होता है कि आपके शरीर को बहुत ज़्यादा थकावट नहीं देने की वजह से और स्ट्रेस ना देने की वजह से आपको रिलेशन मेंटेन करने के लिए मना किया जाता है। बट ऐसा नहीं है कि जो महिलाएं रिलेशनशिप मेंटेन करती हैं उनका आरोपण फेल हो जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स कई बार कई सारी महिलाओं को ये पता ही नहीं होता है कि उनके Implantation कब हो रहे हैं, ovulation कब हो रहे हैं, और वो रेगुलरली बेसिस पे यानी कि एक दो दिन छोड़ करके रिलेशन बनाते रहते हैं और वैसे कपल्स काफ़ी जल्दी प्रेग्नेंट भी हो जाते हैं। तो इवेंचुअली अगर आपकी प्रीवियस हिस्ट्री में कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपका कोई एडवांस ट्रीटमेंट नहीं हो रहा है, अगर डॉक्टर आपको डॉक्टर की तरफ से ऐसा कोई भी इंस्ट्रक्शंस नहीं फॉलो करने को कहा गया है, तो आप throughout the month relation maintain कर सकते हैं। बस ध्यान ये रखना है कि महिला के निचले अंगों के हिस्सों में कोई भी ज़्यादा तनाव या भार जैसा कोई एक्टिविटी ना हो पाए। सेकंड कि आपको बहुत ज़्यादा हैवी वर्कआउट इस समय नहीं करना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, हैवी वर्कआउट करने के पीछे एक अपना मोटिव होता है कि जब हम जब हम हैवी वर्कआउट करते हैं, हमारे स्टमक की जो लोअर एब्डोमिनल होता है, हमारा नाभि के नीचे का भाग होता है, तो वो काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे एक्टिवनेस हो जाती है और वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा होता है। बहुत जल्दी वहाँ पे कैलोरीज बर्न होने लगती है, बहुत सारे और भी हार्मोनल चेंजेस हो सकते हैं। तो जब हम कंसीव कर रहे हैं तो हमें केवल हमारे फोकस होता है यूट्रस में बेबी इम्प्लांट होने तक का, तो उसके लिए स्टेबिलिटी, मजबूती काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। आप हल्के फुल्के एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, लेकिन बहुत भारी भरकम वेट वाली एक्सरसाइजेस नहीं करें और हो सके तो इतना ज़्यादा हार्श एक्सरसाइज ना करें जो आपके लोअर एब्डोमिनल को काफ़ी ज़्यादा प्रेशर करता है। ऐसा एक्सरसाइजेस आप वन वीक के लिए इग्नोर कर सकती हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, कई बार ऐसा भी मन में प्रश्न आता है कि हम हेयर वॉश ट्रिक फॉलो कर रहे हैं, हेयर वॉश ट्रिक से काफ़ी सारी महिलाओं को फ़ायदा मिलता है। बहुत सारी महिलाओं को ऐसा भी होता है कि एक दो महीने हमने यूज़ किया, हमें बेनिफिट नहीं मिला। तो मैं आपको यही रेकमेंड करूँगी कि जो भी चीज़ें आप अपने ऊपर इस्तेमाल कर रही हैं नेचुरल तरीके से होम रेमेडीज़ के थ्रू, जो भी टिप एंड ट्रिक्स फॉलो कर रही हैं, अगर वो दो तीन महीने में आपके ऊपर इफेक्ट नहीं दिखाता है तो आप उसको चेंज कर दीजिए। हो सकता है कि आपके शरीर के अंदर जो कमी है उसके अकॉर्डिंग आप ट्रीट नहीं कर पा रही हैं, जिसकी वजह से आपको कंसीव नहीं हो रहा है। तो अगर हेयर वॉश की हम बात करें तो हेयर वॉश करने की वजह से हमारे हार्मोन्स जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अस्त व्यस्त हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपने कई बार फील किया होगा, कई बार सुना होगा कि अगर हमारा पीरियड का डेट वन टू डेज अभी बाकी है और हेयर वॉश कर लिया तो पीरियड्स उसी दिन आ जाती है इमीडिएट। तो इसके पीछे कोई साइंटिफिक रीज़न नहीं है, एक लॉजिकल बात है कि ऐसा बहुत सारी महिलाओं ने महसूस किया है, अपने आप का अनुभव शेयर किया है, इसीलिए आपको जो है हेयर वॉश से उस समय बचना चाहिए। और बाय the way Ayurveda के अकॉर्डिंग भी हमें ये जानकारी मिली है कि हमें अगर हेड वॉश हेयर वॉश करना होता है तो हम कैसा भी पानी यूज़ करें, हमारे शरीर का टेम्परेचर कूल डाउन हो जाता है, जिसकी वजह से इसका इफेक्ट जो होता है यूट्रस के ऊपर भी पड़ता है, यूट्रस का टेम्परेचर भी डाउन चला जाता है, जिसमें Implantation खराब होने की संभावना पैदा हो सकती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, कुछ इंपॉर्टेंट डाउट्स थे जो आपके मैंने क्लियर कर दी है। अब कुछ इंपॉर्टेंट बात का ध्यान और भी रखना है कि जब आपका Implantation का वक्त स्टार्ट होता है और आप अगर Pregnancy प्लान कर रही हैं तो मैं सजेस्ट करूंगी कि जिस समय से आपको बेबी कंसीव करने की इच्छा हो रही है उसी समय से कैफीन का सेवन बंद कर दीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स कैफीन जो होता है वो हमारे शरीर में प्रोजेस्टेरोन को बिल्डअप नहीं होने देता है और प्रोजेस्टेरोन एक मेन हार्मोन होता है जो हमारी Pregnancy को सपोर्ट करता है। इसीलिए आप कैफीन का सेवन बंद करेंगे। कैफीन का मेन सोर्सेस ऑफ जो कंजप्शन होता है वो होता है कॉफ़ी से और वो होता है टी से, और टी हमारे इंडियन सभ्यता में काफ़ी ज़्यादा प्रचलन में है। हमारे दिन के शुरुआत ही चाय के साथ होती है। तो अगर बहुत ज़्यादा क्रेविंग है आपको तो शुगर की क्वांटिटी कम रखिए चाय में, दूध की मात्रा को कम कर दीजिए और चाय की क्वांटिटी को भी कम कर दीजिए। एक कप पीती हैं तो आधा कप ही आपके लिए सफिशेंट है। ऑल ओवर पूरे डे में आपको दो तीन बार चाय पीने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, चाय कम लेना होगा और उस पर कंट्रोल करना बेहद ज़रूरी है। कॉफ़ी तो आपको बिल्कुल नहीं लेना है क्योंकि चाय से ज़्यादा कैफीन कॉफ़ी के अंदर होता है। तो आप समझ सकती हैं कि अगर आपको बच्चा चाहिए तो आपको आपके लाइफस्टाइल में बदलाव तो करना ही पड़ेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको हमेशा हेल्दी फ्रूट्स खाने होंगे, हेल्दी वेजेस खाने होंगे। आपको बाहर का खाना, आपको बाहर का चाइनीज़ फूड, आपको बहुत ज़्यादा जो डेयरी प्रोडक्ट होते हैं जिसमें कि हम ब्रेड खा लेते हैं, आजकल काफ़ी ज़्यादा ब्रेकफास्ट में इस्तेमाल कर लेते हैं, तो ये जो हमारे जो बेकरी के आइटम्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा प्रिजर्वेटिव के थ्रू बनाए जाते हैं। इसको जो है काफ़ी ज़्यादा प्रोसेस के थ्रू गुजरना पड़ता है, तो वो हमारे शरीर के लिए एडप्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। Pregnancy प्लान करते समय हमारे हार्मोन्स ख़राब हो सकते हैं, कैलोरीज भी काफ़ी ज़्यादा बर्न हो जाती है, तो शरीर के अंदर आपके इतनी ज़्यादा कमी हो जाएगी आपके खान पान की वजह से, तो बेबी भी हेल्दी नहीं होगा। कंसीव होना तो दूर की बात है, क्योंकि इससे बहुत सारे रिसर्च में ये पता चला है कि इनफर्टिलिटी के रेशियो ऐसे डाइट की वजह से बढ़ जाती है। इसके अलावा आपको स्मोकिंग नहीं करना है, आपको अल्कोहल भी नहीं लेना है, आप सोच रही होंगे ये काफ़ी आम बात है, आजकल सभी लेते हैं। आपके अगर हस्बैंड भी लेते हैं उनको भी मना करिए, क्योंकि इससे सेल की क्वालिटी ख़राब होती है। ऐसे कई सारे रिसर्चेस में पता चल चुका है, आप निसंतान रह जाओगे। इसीलिए आप अल्कोहल का कंजप्शन पूर्ण रूप से बंद करिए और आपको स्मोकिंग भी नहीं करना है, क्योंकि स्मोकिंग से और भी ज़्यादा बड़ी सी परेशानियाँ उत्पन्न हो सकती हैं। आपके हेल्थ के साथ आपको कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इसके अलावा तनाव, बहुत बार हम जब ऐसे चीज़ों में इन्वॉल्व हो जाते हैं कि बेबी के लिए ही हम सोचते हैं, बेबी के लिए ही हम छोटे-छोटे से स्टेप्स लेते हैं, तो कई सारी महिलाएं ओवर कॉन्शियस हो जाती हैं और ऐसी ओवर कॉन्शियस महिलाएं काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस लेने लग जाती हैं। उनको लगता है हम छोटे से भी काम कर रहे हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा हमें माइंड लगाने की ज़रूरत है, हमें बहुत ज़्यादा इसको कैलकुलेटिंग करने की ज़रूरत है। तो बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव नहीं बनना है। अगर आपका माइंड बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन करने लग जाएगा तो वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में आ जाएगा और माइंड जब स्ट्रेस में आता है आपके शरीर के ऑल ओवर फंक्शंस को काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। आप ऐसे काम को भूल जाती हैं जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। इन द होल अगर आप स्ट्रेस ले रही हैं तो आपके शरीर का फंक्शनिंग जो है वो ख़राब हो सकता है, हार्मोन्स भी ख़राब हो सकते हैं। इसीलिए जब जो महिला बहुत ज़्यादा स्ट्रेस जिस महीने ले लेती है उस महीने कई बार पीरियड्स भी डिले हो जाते हैं, टाइम पे नहीं आते हैं। तो जब हमारा पीरियड्स ही टाइम पे नहीं आएगा तो ovulation तो होगा ही नहीं। तो आई रियली होप कि ये बातें आप समझ चुकी हैं, बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आप नोट डाउन कर लीजिए या वीडियो को बार-बार आप देख सकते हैं प्रीवियस में जा कर के, अगर आपको कोई चीज़ें समझ में नहीं आई है। अगर आपके फिर भी कोई पर्सनल सुझाव है या फिर पर्सनल कोई क्वेरी है, इंक्वायरी है, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे मेंशन कर दीजिए। सेपरेट वीडियो मैं बनाने की जल्द से जल्द उस टॉपिक पे कोशिश करूंगी। और इसी के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। आप अपना पूरा ध्यान रखिए। Take care guys, thanks for watching.